नमस्कार दोस्तों, इस विपत्ति के समय में आखिर एक खुशखबरी आ ही गई। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूपी ट्रिपल एस सी ने प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी पीईटी का जो अधिसूचना है एग्जाम की वो जारी कर दी है। तो हम बात करेंगे इस वीडियो में नोटिफिकेशन से रिलेटेड सारे डाउट्स की, सारे क्वेश्चंस की, और बात करेंगे सिलेबस। सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि कौन-कौन सी पोस्ट को समाहित किया गया है इस एग्ज़ाम में, जिसको इस एग्ज़ाम के थ्रू कौन से फॉर्म को भरने की तैयारी की गई है। सबसे मेन जो बात है वो हम इसमें ये जानेंगे, और ये भी जानेंगे कि कौन-कौन से कौन-कौन सी गलतियां हैं जो हमें एग्जामिनेशन फॉर्म में, एप्लीकेशन फॉर्म में नहीं करनी है, और साथ ही सिलेबस पे भी थोड़ा बहुत डिस्कशन हम करेंगे। तो एग्ज़ाम का जो फॉर्म है वो आवेदन स्टार्ट हो रहा है 25 मई से, 25 मई से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है और जो लास्ट डेट है वो है 21 जून 2021। आप ये बिल्कुल गलती मत करिएगा, इस डेट पे मत जाइएगा कि 28 जून लास्ट डेट है। 28 जून जो है वो आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि है, यानी कि अगर आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ गलतियां कर दी हैं तो वो उसमें संशोधन की जो अंतिम तिथि है वो 28 जून रखी गई है। अब बढ़-, बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि क्या-क्या चेंजेस, क्या-क्या जो है, अ, जो डिमांड है वो आयोग की क्या है, हमें क्या कैसे क्या करना है, सब कुछ देखेंगे। उस सबसे पहले ध्यान देते हैं कहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है क्या, और वो है पद, कौन से पद इस एग्ज़ाम के थ्रू भरे जाने हैं। तो पढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से पद इस एग्ज़ाम के थ्रू भरे जाएंगे। तो जैसा आप देख रहे होंगे नोटिफिकेशन में 5200 वेतन बैंड जो है इनका बावन सौ दो बीस हज़ार दो सौ और ग्रेड पे 1900 से लेकर के ग्रेड पे जो 4600 से है कम के जो जितने भी पोस्ट हैं जो यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के परिधि में आते हैं उन सबको इसके थ्रू भरा जाएगा। तो कौन-कौन सी पोस्ट उनकी परिधि में आते हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट जो है वो है आपका मंडी परिषद हो गया, और आपका जो मार्केटिंग ऑफिसर हो गया, आपका जो है ए डी आई ओ हो गया, ए डी आई ओ मतलब additional district information officer, A D I O हो गया, और उसके बाद केन सुपरवाइजर, गन्ना सुपरवाइजर की जो पोस्ट आती है, कंप्यूटर ऑपरेटर की जो पोस्ट आती है, लेखपाल हो गया, आपका ग्राम विकास अधिकारी हो गया, आपका जूनियर असिस्टेंट हो गया। तो जितनी भी सारी पोस्ट थी यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर जो भी पोस्ट आती थी वो सब के सब पीईटी के थ्रू भरी जानी है, ठीक है। तो बहुत अच्छा मौका है आपके पास। और जहाँ तक अभी मुझे पता चल पा रहा है इस एग्ज़ाम के थ्रू तकरीबन छप्पन हज़ार पोस्ट भरी जानी है, छप्पन हज़ार पोस्ट को भरने की तैयारी चल रही है। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं और इससे रिलेटेड कुछ बातें। बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो अभी तो अभी के लिए हाई स्कूल इन्होंने रखा है, आप पीईटी आपको देना है तो अगर आप हाई स्कूल पास कर चुके हैं तो आप फॉर्म डाल सकते हैं, लेकिन जब आपका फॉर्म आएगा, वो विभाग का फॉर्म आएगा, आपका पोस्ट का फॉर्म आएगा, तो आपको वहाँ पे जो उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहेगी, आई थिंक वो मिनिमम ट्वेल्थ ही रहने वाली है, और जो उससे नीचे वाली पोस्ट है उनके लिए टेंथ में लोग मांगेंगे, लेकिन अभी तक अभी के लिए इन्होंने टेंथ दे रखा है। अगर आपने टेंथ किया है तो आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। बात अगर वैलिडिटी की करें कि पेट का स्कोर वैलिड कितने टाइम तक के लिए रहेगा, तो पेट का स्कोर वन ईयर के लिए वैलिड रहेगा, ठीक है। वन ईयर के लिए आपका पेट का स्कोर वैलिड रहेगा। आप एक साल तक उसको उत्तर प्रदेश की सारी सरकारी नौकरियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आयु सीमा की। तो आयु सीमा की बात करें तो 18 से 40 वर्ष तक, 18 से 40 वर्ष तक इन्होंने इसकी बात रखी है। और डेट वाइज बात करें तो जिनका जन्म उन्नीस सौ इक्यासी, तीस जून उन्नीस सौ इक्यासी के बाद और एक जुलाई 2003 से पहले हुआ है, वो इस एग्जाम फॉर्म को में अप्लाई कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आरक्षण। आरक्षण जैसा पहले की परीक्षाओं में होता था वैसे ही आरक्षण पीटी में भी जो है वो दिया जाएगा, ठीक है। और पाठ्यक्रम की बात करें तो पाठ्यक्रम पे चलते हैं और देखते हैं पाठ्यक्रम क्या है हमारा। तो पाठ्यक्रम की बात करें अगर तो पाठ्यक्रम तो इन्होंने पहले भी जारी कर दिया था। देखिए जैसा आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, भारतीय इतिहास से पाँच क्वेश्चन आने वाले हैं, पाँच क्वेश्चन पाँच अंक के, और मैक्सिमम पूर्णांक कितना है, पूर्णांक है अपना दो सौ नंबर का, सौ नंबर का पूर्णांक है। परीक्षा की अवधि दो घंटे होगी, प्रश्नों की संख्या सौ होगी, ठीक है। और बात करें तो भारतीय इतिहास से पाँच क्वेश्चन, सब्जेक्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन अगर देखा जाए तो भारतीय इतिहास से पाँच क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो फ्रीडम जो फाइटर आंदोलन किए थे, जितने मूवमेंट्स हुए थे, उससे आपके पाँच क्वेश्चन आने वाले हैं। भूगोल से पाँच क्वेश्चन, भारतीय अर्थव्यवस्था से पाँच क्वेश्चन, उसके बाद भारतीय संविधान लोक प्रशासन से पाँच क्वेश्चन, जनरल साइंस से पाँच क्वेश्चन और मैथ एलिमेंट्री अरिथमेटिक जिसको बोलते हैं प्रारंभिक अंक गणित, उससे पाँच क्वेश्चन, जनरल हिंदी से पाँच क्वेश्चन और इस बार अंग्रेजी को भी समाहित किया गया है, वहाँ से भी पाँच क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तर्क एवं तर्क शक्ति यानी रीजनिंग से पाँच क्वेश्चन, करंट अफेयर दस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस से दस क्वेश्चन, जो भी भारत के पड़ोसी देश में राजधानी मुद्रा, वो सब आपको सिलेबस में मिल जाएगा। आपको आपका सिलेबस जो है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप सिलेबस डाउनलोड कर लीजिएगा। और उसके बाद गद्यांश आएंगे, अपठित हिंदी गद्यांश, वो भी एक हिंदी का ही पार्ट है, दस क्वेश्चन वहाँ से आने वाले हैं। और डीआई और स्टेटिस्टिक्स को इन्होंने बहुत ज़्यादा वेटेज दिया है, बीस नंबर वहाँ से पूछ रहे हैं। तो कुल मिला के सौ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको सौ मार्क्स अवार्डेड होंगे। और I think cut off की बात करें तो जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है कट ऑफ में भी सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव रहेगा, sixty to sixty five cut off रहने वाला है। और बात करें क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल, तो डिफ़िकल्टी लेवल एनसीईआरटी बेस्ड होगा, वो भी एनसीईआरटी कहाँ तक, सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी तक, टेंथ या ट्वेल्थ बेस्ड के बेसिस पे होगा।
तो आपको कहीं भी नहीं जाने की ज़रूरत है। SCHOLARS_Adda आपके लिए कल से रेगुलर मिनिमम हंड्रेड, मिनिमम हंड्रेड एमसीक्यू लेके आने वाला है, क्योंकि जो परि-, जो प्रकृति होगी प-, परीक्षा की वो बहुविकल्पी होगी। तो बहुविकल्पी सौ क्वेश्चन अगले ज-, जब तक एग्जाम को क्लियर नहीं होता है पर डे हम सौ क्वेश्चन लाने वाले हैं और सब के सब एनसीईआरटी बेस्ड होंगे। तो आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आप की तैयारी यहाँ पे बेहतर तरीके से कराने की पूरी योजना है। और निगेटिव मार्किंग की बात करें तो one by four negative marking रखा गया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन सी गलतियां आपको आवेदन फॉर्म में नहीं करनी है जो आपको एग्जाम देने से ही बाहर कर सकती हैं। मतलब आप एग्जाम देंगे ही नहीं, उसके पहले ही आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आप एक साल के लिए भैया आप चले गए। एक साल तक फिर आप UPSSSC के किसी भी एग्जाम में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। तो ध्यान दीजिएगा, अगले वीडियो में हम मिलते हैं और आपसे बात करेंगे कौन सी गलतियां आवेदन फॉर्म में हमें नहीं करनी है। तो वीडियो में इतने टाइम तक के बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.